हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे दोस्तों आज के सभी महत्वपूर्ण अपडेट्स की। सबसे पहली खबर है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से सहायक अभियोजन अधिकारी का विज्ञापन दोस्तों आज जारी हो जाएगा और इसके लिए ऑनलाइन आवेदन आज से शुरू हो रहे हैं। देख सकते हैं यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन की जो अंतिम तिथि है वो है 21 मई। 44 पदों के लिए विज्ञापन जारी होने जा रहा है और जैसे ही विज्ञापन आता है दोस्तों आपको बिल्कुल डिटेल में इस भर्ती के बारे में सारी जानकारी दी जाएगी। सहायक अभियोजन अधिकारी जिसे शॉर्ट फॉर्म में कहा जाता है एपीओ, तो एपीओ 2022 का विज्ञापन जारी होगा। एपीओ का फुल फॉर्म इंग्लिश में है असिस्टेंट प्रोसिक्यूटिव ऑफिसर। आयु सीमा की बात करें तो इसमें दोस्तों 21 से लेकर 40 साल आयु सीमा मांगी जाती है और अपर एज लिमिट में जो आयु की सीमा में आपको छूट मिलती है वो यहाँ पर भी मिल जाएगा। बात करें योग्यता की तो इसमें एलएलबी मांगा जाता है। बाकी विज्ञापन आते ही आपको सारी जानकारी डिटेल में दी जाएगी, तो आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। साथ ही साथ एक अपडेट और है और बहुत ही अच्छी खबर आ रही है, पीसीएसजे का विज्ञापन दोस्तों अब बहुत ही जल्द आने की उम्मीद है। कैबिनेट के फैसले से पीसीएसजे अभ्यर्थियों में खुशी और जल्द आ सकता है विज्ञापन। इस विज्ञापन का भी इंतज़ार काफ़ी लंबे समय से हो रहा है। प्रदेश सरकार की मंगलवार को हुई कैबिनेट बैठक में उत्तर प्रदेश न्यायिक सेवा चतुर्थ संशोधन नियमावली 2022 को मंजूरी मिलने से अभ्यर्थियों में खुशी की लहर है। अभ्यर्थियों को अब जल्द विज्ञापन जारी होने की आस है। नए नियमों के अनुसार अब पीसीएसजे में अंग्रेजी के 200 अंकों के प्रश्न पत्र की बजाय अब अंग्रेजी और हिंदी के 100-100 अंक के पेपर होंगे। तो एग्ज़ाम पैटर्न में भी बड़ा बदलाव यहाँ पर हो गया है। हिंदी भाषा प्रश्न पत्र को भी शामिल करने से अभ्यर्थी काफ़ी ज़्यादा खुश हैं। पीसीएसजे भर्ती का विज्ञापन पिछले चार साल पहले जारी हुआ था और अब नए विज्ञापन की उम्मीद जग गई है। एक और अपडेट है लोक सेवा आयोग से ही पीसीएस 2022 में शामिल हों पुराने विषय, इसकी मांग हो रही है। परीक्षा से पांच विषय हटा दिए गए थे और इसको शामिल करने की मांग तेज हो गई है। पीसीएस 2022 के लिए आवेदन हो गए हैं। प्री का एग्जाम 12 जून को है। लगभग छः लाख अभ्यर्थियों ने इस परीक्षा के लिए आवेदन किया है। ढाई सौ लगभग पदों पर विज्ञापन जारी किया गया है। यहाँ पर दोस्तों प्री में रक्षा, अध्ययन, समाज कार्य, उर्दू, फारसी, कृषि, अभियांत्रिकी जैसे विषयों को शामिल करने की मांग तेज हो गई है। देखना होगा कि ये विषय शामिल होते हैं या नहीं। अभ्यर्थियों की माने तो इन विषयों में नंबर अच्छा मिलता है और इसी कारण से आयोग से इन विषयों को पुनः शामिल करने की मांग अभ्यर्थी कर रहे हैं। एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है स्नातक के पाठ्यक्रम से। ग्रेजुएशन के पाठ्यक्रमों में अब ग्रेडिंग प्रणाली लागू होगा और यहाँ पर दोस्तों किस तरह से ग्रेडिंग मिलेगा वो यहाँ पर बताया गया है। तो कुछ बड़े बदलाव यहाँ पर भी होने जा रहे हैं, जैसे कि लेटर ग्रेड ओ यदि आपको मिलता है यानी कि आउटस्टैंडिंग आपका परफॉर्मेंस है, इक्यानवे से लेकर सौ के बीच में जिनका अंक होगा उन्हें ओ मिलेगा। ग्रेड पॉइंट ये होगा टेन।
ए प्लस एक्सेलेंट होगा इक्यासी से नब्बे के बीच में और इसके लिए ग्रेडिंग पॉइंट होगा नाइन। इसी तरह से यहाँ पर पूरा डिसाइड किया गया है। तो कुछ बड़े बदलाव यहाँ पर भी देखने को मिलेंगे। और डिवीज़न की बात करें तो साढ़े छः से लेकर दस के बीच में यदि आपका सी जी पी ए है तो प्रथम श्रेणी, पाँच से साढ़े छः के बीच में सेकंड डिवीज़न, चार से पाँच के बीच में थर्ड डिवीज़न। तो ये तीन श्रेणी बनाया गया है सी जी पी ए यानी कि क्यूमुलेटिव ग्रेड पॉइंट एवरेज, और इसी के आधार पर अब रिजल्ट जारी होंगे। कुछ और भी यहाँ पर सुधार के लिए निर्देश दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि शासन ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति के सुझाव विश्वविद्यालयों के कुलपतियों को भेजे हैं, अमल करने का निर्देश दिया गया है। तो ये बदलाव भी आगे समय में आपको देखने को मिलेगा। यूपी बोर्ड से भी एक बड़ी अपडेट है। यूपी बोर्ड के एग्जाम पैटर्न में भी बड़ा बदलाव होने जा रहा है। हाई स्कूल में नए सत्र और इंटर में 2025 से नया पैटर्न, एक प्रश्न पत्र बहुविकल्पी होगा। कक्षा नौ और ग्यारह में अब इंटर्नशिप प्रोग्राम भी कराया जाएगा। तो बोर्ड एग्जाम में भी बड़े बदलाव आगे के समय में देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ दोस्तों एक अच्छी अपडेट यहाँ से ये प्राप्त हो रही है कि रिक्त पदों पर भर्ती जल्द करने का निर्देश दिया गया है, चाहे वो बेसिक हो, प्राथमिक हो या फिर उच्च शिक्षा में राजकीय और सहायता प्राप्त शिक्षण संस्थानों में शिक्षकों के रिक्त पदों पर भर्ती कराई जाएगी। योग्य शिक्षकों की भी भर्ती दोस्तों होनी ही होनी है। काफ़ी समय से योग्य शिक्षकों की भर्ती की चर्चाएँ बीजेपी गवर्नमेंट में हो रही है और ये भर्ती दोस्तों आएगी ज़रूर, तो इसका भी इंतज़ार है। साथ ही साथ टीजीटी, पीजीटी और LT Grade के भी पदों पर भर्ती होनी है। LT Grade में तीन हज़ार पदों का अधियाचन मिल चुका है और आगे आने वाले समय में कुछ और भी पदों का अधियाचन यदि प्राप्त होता है तो अच्छे खासे पदों पर LT Grade की नई भर्ती निकलेगी। साथ ही साथ टीजीटी, पीजीटी के भी भर्ती की तैयारियाँ जोरों शोरों से चल रही हैं। उत्तर प्रदेश शासन द्वारा विज्ञापन निकाला गया है माध्यमिक शिक्षा विभाग में सदस्यों की नियुक्ति के लिए। चूँकि चयन बोर्ड में सभी सदस्य रिटायर हो गए थे, कम से कम पाँच सदस्य होने चाहिए तभी कोई कार्य हो सकेगा और यहाँ पर सभी दस सदस्यों की नियुक्ति होने जा रही है। विज्ञापन इसका निकल चुका है। जैसे ही सदस्यों की नियुक्ति हो जाती है नए विज्ञापन भी देखने को मिलेंगे। जुलाई तक नए विज्ञापन की उम्मीद है। और आज की लास्ट अपडेट है UPTET 2021 से। देख सकते हैं हाईकोर्ट पहुंचा UPTET 2021 का मामला। छह प्रश्नों पर Common Number की मांग अभ्यर्थियों ने की है। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी UPTET 2021 के छह विवादित प्रश्नों को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। याचिका में इन सभी प्रश्नों के दो दो सही उत्तर देने वाले अभ्यर्थियों को अंक देने की मांग की गई। एडवोकेट सौमित्र द्विवेदी, आलोक कुमार दुबे व यथार्थ पाठक के अनुसार रवीश बाबू, आकाश सोनकर यहाँ पर बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने याचिका दाखिल की है और UPTET 2021 के अंतिम परिणाम को आठ अप्रैल को जारी किया गया था। इसमें संशोधन करने की अभ्यर्थियों ने मांग की है और छह प्रश्नों के उत्तरों को लेकर संशय की स्थिति उत्पन्न हो गई है, क्योंकि इसके दो दो ऑप्शन सही है। याचियों का दावा है कि परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने अंतिम उत्तर कुंजी में छह प्रश्नों के उत्तर गलत दिए हैं और इसी की वजह से बहुत सारे अभ्यर्थी एक से दो अंकों की वजह से उत्तीर्ण नहीं हो पाए। याचिका में कहा गया है कि इन छह प्रश्नों के सही उत्तर देने वाले अभ्यर्थियों को अंक दिया जाए और नए सिरे से परिणाम जारी किया जाए। तो हाईकोर्ट में याचिकाएँ लग गई हैं, सुनवाइयाँ जैसे ही होती हैं इस मामले में कोई भी अपडेट मिलेगी तो आपको सूचना दिया जाएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों।
वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.